बहु कहां मर गई? बहु दर्वाजे के पास छिपकर खड़ी हो गई सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खत्म कर दी बहु मुस्कुराई और काम पर लग गई दोपहर के खाने का वक्त हुआ सास ने फिर आवाज लगाई कुछ खाने को मिलेगा? बहु ने आवाज नहीं दी सास फिर चिल्लाई भूखे मारोगी क्या? बहु आई सामने खिचडी रख दी सास कुस्से से ये क्या है? मुझे इसे नहीं खाना, इसे ले जाओ बहु ने कहा आपको डॉक्टर ने दिन में खिचडी खाने को कहा है खाना दो पड़ेगा ही सास मुह बनाते हुए हाँ तु मेरी मा बन जा बहु फिर मुस्कुराई और चली गई आज इनके घर पूजा थी बहु सुभा चार बजे से उड़ गई पहले स्नान किया, फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साफ की पकवान और भोज बनाया सुभा के दस बज गए अब सास भी उठ चुकी थी बहु अब पंडित जी के साथ भगवान के वस्तर तयार कर रही थी आज अनफिस की छुट्टी भी थी उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू हुई सास चिलाती बहु ये नहीं है वो नहीं है बहु दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दोपहर के तीन बज गए थे आरती की तयारी चल रही थी पंडित जी ने सब को आरती के लिए बुलाया और सब के हाथों में थाली दी जैसे ही बहु ने थाली पकड़ी थाली हाथों से गिर पड़ी शायद भोज बनाते हुए बहु के हाथों में तेल लगा था जिसे वो पोंचना भूल गई थी सारे लोग तरह तरह की बातें करने लगे कैसी बहु है कुछ नहीं आता एक काम भी ठीक से नहीं कर सकती नाजाने कैसी बहु उठा लाए एक आरती की थाली भी संभाल नहीं सकी उसके पती भी गुस्सा हो गए पर सास चुप रही कुछ नहीं कहा बस यहीं बोल के छोड़ दिया सीख रही है, सब सीख जाएगी धीरे-धीरे अब सब को खाना परोसा जाने लगा बहु दोड़ दोड़ के खाना देती फिर पानी लाती करीब 70, 80 लोग हो गए थे जैसे ही पहला निवाला सास निखाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बाद कैसे ये घर समभालेगी आस पडोस वालों को तो जानते ही होना सहब वो बस बहाना ढूंटते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब शुरू हो गए ऐसा खाना है, ऐसी बहु है ये वो वगैरहा वगैरहा दिन का खाना हो चुका था अब बहु बरतन साफ करने नौक्रों के साथ लग गई रात में जगाराता का कारिक्रम रखा गया था बहु भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सांस जोर से चिल्लाई मेरी नाक मत कटा देना गाना नहीं आता तो मत गा, वापस आ जा बहु मुस्कुराई और गाने लगी सबने उसके गाने की तारीफ की पर सांस मुहु फूलाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कुराई और चली गई अब अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के आउनफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगे उसका पती चिलाता थोड़ा बर्फ लाओ, कोल्ड ड्रिंक नहीं है पापड ले आओ आखिर में उसके पती की शराब गिर पड़ी उसके एक दोस्त पर बोतल तूट गई पती गुस्से में दो जहापड अपनी पत्नी को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की, देखकर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार पूरा मूड खराब कर दिया यहां नहीं बुलाया होता हम कहीं और पार्टी कर लेते कैसी अनपड़ गमवार भीवी ला रखी है तुने उसे तो महमानों की इजज़त और काम करना तक नहीं आता तुमने तो हमारी बेयस्ती कर दी अब आस पडोस की औरतों को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुम्हारी बहू ने कोई काम कीन नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी शादी करा दो छुटकारा पाओ इस गमवार से सांस उठी और अपने बेटे के पास जाकर उसे थपड मारा और कहा अरे नालायक तुमने मेरी बहू को मारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी टांग तोड़ दूगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे जरा इधर आओ चपल से मारूंगी अगर मेरी बहू को किसी ने शब्द भी कहा तो अरे पापी तुने उस लड़की को बस इसले मारा कि तेरी शराब तूट गई पापी वो बच्ची सुबह चार बजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है अब सास बहू के कमरे में गई और बहू का हाथ पकड़ कर बाहर लाई सब के सामने कहने लगी किसने कहा था अपनी बहू को घर से निकाल के दूसरी बहू ले आना जरा सामने आओ कोई सामने नहीं आया फिर सास ने कहा तुम जानते भी क्या हो, इस लड़की के बारे में, ये मेरी मा भी है, बेटी भी, मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डांटती है, और बेटी इसलिए कभी-कभी मेरी दिल की भावनाएं समझ जाती है, मेरी दिनरात सेवा करती है, मेरे हजार ताने सुनती है, पर एक नहीं कहती, ना सामने ना पीठ पीछे और तुम कहते हो, दूसरी बहु ले आउं, याद है ना छुटकी की दादी, अपनी बहु की करतूत, सास ने गुस्से से पडोस की महिला को कहा, अभी पिछले हफते ही तुम्हें मिया बीवी भूखे छोड़ घूमने चले गए थे, मेरी इसी बहु ने सेवन दिनों तक तुम्हारे घर पर खाना पानी, यहां तक कि तुम्हारे पैर दबाने जाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो, जाहिल तो तुम सब हो, जो कोईले और हीरे में फरक नहीं जानते, अगर आइंदा मेरी बहु के बारे में किसी ने एक लफ्स भी बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा क्योंकि ये मेरी बहू नहीं, मेरी बेटी है। बहू सिस्कियां लेते हुए फिर कमरे में चली गई। सास को भोजन लाते देखा तो बहू ने कहा आरे माजी आप क्या कर रही हूँ, मैं खुद ले लेती। सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा दर मत इसमें जहर नहीं है, मार नहीं डालूँगी तुझे, तुझे नई सास चाहिए होगी पर मुझे अभी भी तू ही मेरे घर की बहु चाहिए, चल खाना खाले। फिर मजाक करते हुए कहा फिर मेरे पैर दबाने चले आना और ये ख्याल मन में मत लाना की सास पैर बोलती है, किसी दिन मैं इसका गला दबा दूँगी, क्योंकि कभी मैं भी यही सोचती थी। कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं, बस बातें कड़वी होती हैं